अनुभा जब छोटी थी तब से ही वो माता रानी की परम भक्त थी। बचपन से ही उसका एक नियम था कि वो सुबह उठकर नहा धो के सबसे पहले माता रानी की पूजा करती थी। उसके माता पिता भी उसकी भक्ति को देखकर बहुत खुश होते थे। समय के साथ अनुभा बड़ी हो जाती है और उसकी शादी मुकेश से हो जाती है। मुकेश शहर के सबसे बड़े मंदिर में श्रद्धालुओं द्वारा उतारी गई चप्पलों का ख्याल रखने वाला होता है। मुकेश के घर के हालात अच्छे नहीं होते, पर अनुभा कभी भी इस चीज की शिकायत नहीं करती। समय के साथ दोनों के यहाँ संतान होती है, बेटी कीर्ति और बेटा यश। मुकेश की कमाई इतनी नहीं थी कि घर अच्छे से चल पाए, लेकिन अनुभा बहुत ही सुलझी हुई औरत होती है और वो सारे घर को बहुत अच्छे से संभाल लेती है। एक दिन,
अनुभा, बुरा ना मानो तो मुझे तुमसे एक बात कहनी है।
हाँ हाँ बोलो जी, क्या बात कहनी है?
देखो, अब हमारे बच्चे बड़े हो रहे हैं और इनकी जरूरतें बढ़ रही हैं और मेरी आमदनी इतनी नहीं है कि हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिला सकें।
ये सब मैं जानती हूँ, आप मुझे वो बताएं जो आप मुझे कहना चाहते हैं।
वो मंदिर के बड़े पंडित जी कह रहे थे कि उन्हें माता रानी के मंदिर की सफाई के लिए एक महिला की जरूरत है जो माता रानी के कक्ष को ही देखे बस।
<laughs> ये बात आप मुझे डरते डरते क्यों कह रहे हो? अरे ये तो बहुत खुशी की बात है। माता रानी की सेवा में तो मुझे बहुत खुशी मिलती है। आप कल जाकर पंडित जी से कह देना।
ठीक है अनुभा, कल मैं पंडित जी से कह दूंगा कि माता रानी का कक्ष अनुभा संभाल लेगी।
तभी यश और कीर्ति भी वहां आ जाते हैं।
मामा, मैं भी आपके साथ माता रानी के मंदिर में जाऊंगी।
बेटा, पहले तुम्हारे बाबा को पंडित जी से बात तो कर लेने दो, उसके बाद ही तो पता चलेगा कि मैं वहां काम करूंगी या नहीं।
देख लेना माँ, पंडित जी एकदम से हाँ बोल देंगे। वो तो आपको रोज ही पूजा करते हुए देखते आ रहे हैं और वो जानते भी हैं कि आप माता रानी को कितना मानती हैं।
<laughs> हाँ मेरे बच्चों, कल का इंतजार करो, उसके बाद देखते हैं। हम्म, अगले दिन मुकेश पंडित जी से बात करते हैं और जैसा कीर्ति ने बोला था, पंडित जी ये सुनकर तुरंत मुकेश को हाँ कह देते हैं। अनुभा कीर्ति और यश के साथ आकर माता रानी के कक्ष को बहुत सुंदर सजाती है। अब ये अनुभा का नियम बन जाता है। वो रोज सुबह मंदिर आती और माता रानी के कक्ष को अच्छे से सजाकर पूजा पाठ करती।
पंडित जी ये देखकर बड़े खुश होते कि ये कार्य मैंने एक बहुत ही अच्छी महिला को दिया है, जो दिल से माता रानी की सेवा कर रही है। नवरात्र शुरू होने वाले होते हैं।
माँ, कल से नवरात्रि शुरू हो रहे हैं। चलो ना माता रानी के लिए हम भी श्रृंगार लेकर आते हैं। इस बारी तो मैं बहुत सुंदर चुन्नी खरीदूँगी।
हाँ बेटा, हम लोग शाम को सामान लेने जाएँगे। अभी मुझे जाकर मंदिर में काम देखना है। पंडित जी ने मुझे बुलाया हुआ है। पर ऐसा बोल के अनुभा मंदिर चली जाती है।
बेटी अनुभा, कल नवरात्रे शुरू हो रहे हैं, इसलिए तुम माता रानी के कक्ष को बहुत सुंदर सजा देना। और जैसा कि हर साल हम माता रानी को सोने का मुकुट पहनाते हैं तो बेटा तुम उस मुकुट को भी अच्छे से साफ़ कर देना।
जी पंडित जी, मैंने सारा काम समझ लिया है। मैं सब काम बहुत अच्छे से निपटा दूँगी। जब पंडित जी ये बात अनुभा को बता रहे थे, तब वहाँ पंडित जी के चेले हरि ने ये बात सुन ली। उसकी नज़र माता रानी के सोने के मुकुट पर बहुत दिनों से थी। अनुभा को काम करते करते काफ़ी टाइम हो जाता है। तभी हरि वहाँ आता है।
अरे अनुभा जी, आप अभी तक यहाँ हैं? ये समय तो मंदिर बंद करने का है। मैं तो माता रानी का द्वार बंद करने आया हूँ।
वाह, पंडित जी ने मुझे बोला था कि माता रानी के कक्ष को सुंदर सा सजा दो। मुझे काम करते हुए समय का पता ही नहीं चला। अच्छा, अब मैं चलती हूँ। ऐसा बोल के अनुभा घर की तरफ़ चल देती है। तभी वो देखती है यश और कीर्ति बाहर बैठे उसका इंतज़ार कर रहे हैं।
माँ, हम कितनी देर से आपका इंतज़ार कर रहे हैं, इतनी देर क्यों लग गई? और देखो, दीदी को बहुत गुस्सा आया हुआ है, आप उनके साथ बाज़ार नहीं गई।
हाँ, बेटा, मुझे माफ़ कर दो। मंदिर में बहुत सारा काम था। <laughs> इसीलिए मुझे थोड़ी देर हो गई। और कीर्ति बेटा, हम कल सुबह सुबह जाकर माता रानी का सामान ले आएँगे। अब ये गुस्सा छोड़ो, माता रानी घर आने वाली हैं और तुम मुँह फुलाकर बैठे हो। तभी दोनों बच्चे खुश होकर अपनी माँ के गले लग जाते हैं।
अरे अनुभा, आज तुझे बड़ी देर हो गई मंदिर में।
कल से नवरात्रे हैं, इसीलिए पंडित जी ने मुझे कक्ष को अच्छे से सजाने के लिए बोला। अब आपको पता ही है जी, माता रानी का काम हो और मैं उसे ऐसे ही नहीं निपटा सकती थी। मैंने तो बहुत सुंदर मंदिर सजाया है।
कल जो भी माता रानी को देखेगा, बस देखता ही रह जाएगा।
हाँ हाँ मुझे पता है तुम्हारी माता रानी बहुत ही अच्छी लगेंगी।
अच्छी क्या लगेगी, वो तो है ही बहुत अच्छी। कितनी भी दुख दर्द हो, माता रानी की आँखों में देखते ही सब खत्म हो जाता है। माता रानी अपनी कृपा हम पर ऐसे ही बनाए रखें। अगली सुबह अनुभा कीर्ति के साथ माता रानी का श्रृंगार खरीदने जाती है। तभी वो देखती है कि मंदिर में बड़ा शोर शराबा हो रहा है और अनुभा को देखते ही हरी तेज तेज से चीखने लगता है।
पंडित जी, मैं सच कह रहा हूँ, जब मैं मंदिर बंद करने के लिए आया तो अनुभा माता रानी के कक्ष में थी और मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि माता रानी का मुकुट अनुभा ने ही चुराया है, वरना ये इतनी रात तक मंदिर में क्या कर रही थी?
ये सुन के अनुभा के पैरों तले ज़मीन निकल जाती है और वो जाकर पंडित जी के सामने खड़ी हो जाती है। नहीं नहीं पंडित जी, मैंने कोई चोरी नहीं की है। मैं कभी भी माता रानी के यहाँ चोरी करने का सोच भी नहीं सकती। ये मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। मैं मैं अपने दोनों बच्चों की कसम खाकर कहती हूँ, मैंने माता रानी का मुकुट नहीं चुराया नहीं चुराया।
तो मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? बताओ पंडित जी को, जब मैं दरवाज़ा बंद करने आया तो तुम मंदिर में थी या नहीं?
हाँ मैं मंदिर में ही थी, लेकिन मैं तब सफ़ाई करके हटी थी।
वाह वाह वाह, इतनी रात को कौन सी सफ़ाई हो रही थी? क्या तुम्हें सफ़ाई करने के लिए पूरा दिन चाहिए था? तुमने मौके का फ़ायदा उठाकर माता रानी का मुकुट चोरी कर लिया। देखो अनुभा, अगर तुमने माता रानी का मुकुट चोरी किया है तो उसे अभी वापस कर दो। मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। हरी झूठ नहीं बोल सकता, वो यहाँ बचपन से काम कर रहा है।
नहीं नहीं, पंडित जी आपको कोई गलत फहमी हुई है। मेरी माँ कभी भी चोरी नहीं कर सकती।
तभी कोई मुकेश को भी बता देता है कि अनुभा के ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगा है। मुकेश भागकर अनुभा के पास जाता है। अनुभा मुकेश को देखकर रोने लगती है। आप बताएँ ना पंडित जी को कि जब मैं घर गई थी तो मैं खाली हाथ ही थी। मैंने कोई चोरी नहीं की है। मैं माता रानी को बचपन से मानते हुए आ रही हूँ। मैं उनका मुकुट तो क्या मैं एक फूल भी चोरी नहीं कर सकती।
देखो मुकेश, तुम यहाँ पर बहुत सालों से काम कर रहे हो, इसलिए मैंने तुम पर यकीन करके तुम्हारी पत्नी को यहाँ काम करने दिया। आज नवरात्रि का पहला दिन है और माता के सर पर मुकुट नहीं है। अपनी पत्नी से कहो कि वो मुकुट वापस कर दे। नहीं नहीं पंडित जी, ये बात सच नहीं हो सकती। अनुभा ये काम कभी नहीं कर सकती।
पंडित जी गुस्से में अनुभा को वहाँ से निकाल देते हैं और बोलते हैं कि नवरात्रि के इन नौ दिनों के अंदर अंदर तुम मुझे मुकुट ला कर दो, क्योंकि तुम्हारे सिवा उस समय मंदिर में और कोई नहीं था। और ये सुनकर अनुभा का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। वो माता रानी का श्रृंगार भी खरीद कर नहीं लाती और माता रानी के सामने बैठकर रोने लगती है। माता रानी, मैंने जब से होश संभाला, सिर्फ़ आपको ही माना और आपकी ही पूजा की है। आप अच्छी तरह जानती हैं बचपन से लेकर आज तक किसी भी परिस्थिति में मैंने आज तक आपसे कभी कुछ नहीं मांगा। पर, पर हे माता रानी, आज तेरे दरबार में तेरे सामने ही मुझ गरीब माँ को मेरे बच्चों के सामने चोर कहा गया और मुझे नौ दिन का समय मिला है। मैं कुछ नहीं जानती। माता रानी, आप ही उस चोर को सामने लेकर आओगी। और जब तक उस चोर का पता नहीं चल जाता, मैं अब और जल ग्रहण नहीं करूँगी। <laughs> ये सुनकर मुकेश और दोनों बच्चे अनुभा से कहते हैं, ये तुम क्या कह रही हो? अगर मैंने सच्चे दिल से माता रानी की पूजा की है और अगर उनका आशीर्वाद मेरे सर पर है तो इन नौ दिनों के अंदर माता रानी खुद चोर को सामने लेकर आएँगी और तब तक मैं सच में अन्न जल ग्रहण नहीं करूँगी। ये बात सारे मंदिर में फैल जाती है और पंडित जी भी कहते हैं, देखता हूँ कि वो खुद मुकुट लेकर आती है या माता रानी चोर को पकड़वाती है। उधर हरि जब घर जाता है तो वो देखता है कि उसके बेटे को माता निकल आई है और वो दर्द से तड़प रहा है।
अरे अभी तो मैं इसे बिल्कुल अच्छा भला छोड़कर गया था, अचानक से इसको माता कैसे निकल गई?
मुझे नहीं पता, अभी ये खेल रहा था और अचानक से मेरे पास आकर बोला कि देखो माँ, मेरे शरीर पर क्या हो रहा है।
तू इसे बाहर मत निकलने दियो। अभी रुक, मैं नीम की पत्तियाँ लाकर पानी उबालकर नहलाता हूँ और घर पर भी नीम लगाता हूँ, ये ठीक हो जाएगा।
लेकिन हरि के बेटे की तबीयत रात होते होते काफ़ी बिगड़ जाती है। हे माता रानी, मेरे बेटे को क्या हो गया है? मैंने तो कभी किसी का बुरा नहीं किया। ये सुनकर अचानक से हरि को याद आता है कि आज उसने अनुभा के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। कहीं इस वजह से तो मेरे बेटे की तबीयत खराब नहीं हो गई।
फिर वो अचानक से ही सोचता है कि ये वजह नहीं होगी। पूरी रात हरि का बेटा दर्द के मारे तड़पता रहता है। हरि उसके पास बैठा उसकी तीमारदारी करता है। सुबह चार बजे के करीब आकर हरि की आँख लग जाती है और उसे सपने में दिखाई देता है कि माता रानी बहुत क्रोध में उसके ऊपर गुस्सा कर रही हैं कि तूने अनुभा के ऊपर झूठा आरोप लगाया है। वो मेरी सच्ची भक्त है। अगर तूने अभी उससे जाकर माफ़ी नहीं मांगी तो मैं तेरे बेटे के प्राण हर लूँगी। तभी हरि की आँख खुल जाती है। अरे, आप इतने घबराए हुए क्यों लग रहे हो? क्या कोई बुरा सपना देख लिया है?
मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया है, मुझे अभी जाकर उससे माफ़ी मांगनी होगी।
ये क्या बड़बड़ा रहे हो? किससे माफ़ी मांगनी होगी?
अनुभा से, मुझे अनुभा से माफ़ी मांगनी होगी, मैं अभी आता हूँ।
पर ऐसा बोलकर हरि माता रानी का मुकुट लेकर सीधा पंडित जी के पास पहुँच जाता है।
पंडित जी, मुझे क्षमा कर दो। मैंने ही माता रानी का मुकुट चुराया था, पर अनुभा को देर तक मंदिर में देखकर मैंने वो इल्ज़ाम अनुभा पर लगा दिया। मुझे माफ़ कर दो। ये तुम क्या कह रहे हो हरि? इसका मतलब अनुभा सच बोल रही थी। मुझे माफ़ कर दो पंडित जी, मुझे अनुभा के पास जाना है, मुझे उसके पैरों पर गिरकर माफ़ी मांगनी है। अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो मेरा बेटा मर जाएगा।
हरि पंडित जी के साथ अनुभा के घर जाता है। अनुभा भूखी प्यासी माता रानी के सामने हाथ जोड़कर बैठी होती है। हरि अनुभा के पैरों पर गिर जाता है।
अनुभा, बहन मुझे माफ़ कर दो। मैंने ही माता रानी का मुकुट चुराया था और तुम पर झूठा आरोप लगाया, जिस वजह से कल मेरे बेटे को माता निकल आई और उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है। माता रानी ने मुझे सपने में आकर बोला कि मुकुट वापस कर दो, वरना मैं तुम्हारे बेटे को मार डालूँगी। मुझे माफ़ कर दो बहन, मुझे माफ़ कर दो।
ये सुनकर अनुभा माता रानी के आगे हाथ जोड़ती है और उसके बच्चे और मुकेश भी। मैं जानती थी मेरी माता रानी मेरे साथ कभी भी गलत नहीं करेंगी। आखिर एक गरीब माँ की पुकार माँ ने ही सुन ली। हरि भैया, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। बुद्धि कभी भी बदल सकती है। मैं तो बस माता रानी के चमत्कार पर खुश हूँ। माता रानी ने मेरा सर नहीं झुकने दिया। और ये सब होने के बाद हरि अपने घर जाता है तो देखता है कि उसका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया है। और जब ये बात सबको पता चलती है तो अनुभा के लिए सबके मन में इज़्ज़त और सम्मान और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अनुभा, कीर्ति, यश और मुकेश माता रानी के नवरात्रे खुशी खुशी मनाते हैं।